कि दोस्तों internet आप सबी लोग use करते होंगे सबी के पास और रलग टेलकॉम कंपनी के SIM होंगे जिन में वो internet करेदे होंगे और use करते होंगे लेकिन इन सभी companies में जो एक पात कोमन है वो है इनकी packs कोमन है और एलीडिटी सब्सक्रोगर बमे क्यों देखने को मिलती है 39 या 30 दिन के क्यों नहीं देखने को मिलती है या अगर हमारा महीना 30 दिन का है तो हमें 30 दिन की वैलिडिटी क्यों नहीं देती है वैल इसके दो रिजन्स है पहला तो यह है कि 28 दिन दे करके हर महीने में companies के लिए चीज़े ज्यादा complicated नहीं होती है अब सभी को पताए कि किसी महीने में 30 दिन होते हैं तो किसी महीने में 31 दिन होते हैं और फरवरी जैसा महीना उसमें 28 या फिर 29 दिन होते हैं अब अगर इस टेलिकॉम companies हर इंसान को हर यूजर को हर महीने की अलगलग वैलिडिटी प्रोवाइट करवाईगी तो company के लिए भी बहुत complicated हो जाएगा और यूजर है उसके लिए भी बहुत complicated हो जाएगा तो इसलिए उन्होंने सिर्फ फरवरी का ही 28 दिन उठाए और उसे सभी महीने में लागू कर दिया कि 28 दिन की वैलिडिटी आपको देखने को म आप 28 दिन दें करके हर महीने में companies की ज़्यादा कमाई होती है बताता हूं कैसे आप सभी को पता है कि एक साल में बारा महीने होती जिन में से 6 महीने 31 दिन के Вोती है एक महीन दिन को होता है जो की फरवरी है और बाकी के जो पांच महीने बचते हैं वह 30 दिन के होते हैं को सम करता हूं तो मेरे को जो आंसर मिलेगा वो है 28 दिन मतलब यह है कि अगर कोई कस्टमर एक साल तक किसी कंपनी का सिम यूज करता है और उससे वो रिचार्ज करता है तो जनरली अगर 30-30 या 31-31 दिन का वैलिडिटी मिलती तो वो केवल 12 बार करता रिचार्ज लेकिन 28 दिन की वैलिडिटी मिलने की विए से यूजर को 12 बार की जगा 13 बार रिचार्ज करना पड़ता है जिससे की कंपनी को जो एक महीने की पेमेंट होती है वो एक्स्ट्रा मिलती है हरजाल जिस को सब्सक्राइब करना भी मत भूलना बागी में मिलता हूं आप से अगली योडियो में तब तक के लिए बाबाए